नमस्कार मित्रों, Katha Manch में आपका स्वागत है। Katha Manch में मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ इतिहास के पन्नों में गुम एक अनोखी, एक एकतरफा प्रेम कहानी। आपने एक तरफा प्रेम के मामलों में पुरुषों को ही महिलाओं के ऊपर रिश्ते हुए देखा होगा, लेकिन ये कहानी इससे उलट है। ये कहानी है एक बादशाह की बेटी का राजस्थान के वीर योद्धा के प्रति अटूट प्रेम और पागलपन। तो चलिए सुनाता हूँ ये अद्भुत कहानी। आपसे निवेदन है कि कहानी के अंत तक जुड़े रहें। पसंद आए तो लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। यह बात सन 1305 की है। दिल्ली सल्तनत पर अलाउद्दीन खिलजी का शासन था। उसका एक सेनापति था आइन उल मुल्तानी। उसने जालोर पर आक्रमण के इरादे से कूच किया। उस समय जालोर पर कान्हड़देव का शासन था। अलाउद्दीन के सेनापति ने कान्हड़देव से कहा कि मैं युद्ध नहीं करना चाहता हूँ, अच्छा होगा कि आप संधि कर लो और सुल्तान अलाउद्दीन की शर्तों को मान लो। अगर युद्ध करना है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, हम उसके लिए तैयार हैं, लेकिन सोच लो कि युद्ध से ज़्यादा नुकसान किसको होगा। जालोर के राजा कान्हड़देव ने सोचा कि युद्ध में तो हारना तय है, क्योंकि अलाउद्दीन की सेना बहुत ही बड़ी थी और उसके सामने ज़्यादा दिन तक टिक नहीं सकते थे। सो कान्हड़देव ने संधि कर ली। जब जालोर के राजा कान्हड़देव ने संधि पर सहमति दे दी तो अलाउद्दीन के सेनापति ने कहा कि संधि पर हस्ताक्षर तो दिल्ली में ही होंगे, तो आप दिल्ली चलिए और जब संधि हो ही रही है तो कुछ दिन दिल्ली सल्तनत की मेहमान नवाजी का भी लुत्फ उठाइए। जालोर के राजा कान्हड़देव ने सेनापति की बात मान ली और कान्हड़देव का एक बेटा था, नाम था बीरमदेव। सुंदर नवयुवक, चेहरे पर तेज, बलिष्ठ शरीर, साथ ही तीक्ष्ण बुद्धिमत्ता। बीरमदेव भी अपने पिता के साथ दिल्ली गया। दिल्ली में जल्द ही बीरमदेव की सुंदरता और बुद्धि चातुर्य के चर्चे होने लगे। कहा जाता है कि बीरमदेव के एक आम पुरुष की भांति हाथ पैरों में बाल नहीं थे, जो उसकी सुंदरता के साथ कोमलता को बढ़ा देते थे। अलाउद्दीन की एक बेटी थी जिसका नाम था फिरोजा। उसने भी बीरमदेव के बारे में सुना तो उसे देखने की चाह उसके दिल में जाग गई। एक दिन सुबह सुबह फिरोजा अपने महल की छत पर थी, तभी वहां नीचे से बीरमदेव कसरत करके लौट रहे थे। दासियों ने फिरोजा को बताया कि यही बीरमदेव है। फिरोजा खूबसूरत बलिष्ठ नौजवान पर मोहित हो गई और अपना दिल दे बैठी। यह लव एट फर्स्ट साइट का मामला था। फिरोजा ने पहली नज़र में ही बीरमदेव को अपना पति हमेशा के लिए मान लिया था, उसके प्रेम पास में बन चुकी थी। फिरोजा ने अपने पिता सुल्तान अलाउद्दीन को बताया कि वह बीरमदेव से शादी करना चाहती है। तो अलाउद्दीन बहुत गुस्सा हुआ और उसने अपनी बेटी को समझाया कि हमारा और उसका मजहब अलग अलग है, मैं दिल्ली का सुल्तान हूँ और वो एक छोटी सी रियासत के राजा का बेटा है, नहीं यह शादी हरगिज नहीं होगी। लेकिन फिरोजा ने तो ठान लिया था कि शादी करूंगी तो सिर्फ बीरमदेव से करूंगी। बेटी की जिद के आगे अलाउद्दीन खिलजी मजबूर हो गया। उसने कान्हड़देव और बीरमदेव को बताया कि हमारी संधि को रिश्तेदारी में बदल लो और बीरमदेव के साथ मेरी बेटी फिरोजा की शादी कर दो।
अब राजा कानड़देव और बीरमदेव ने सोचा, अगर यह शादी के लिए अभी मना किया तो अलाउद्दीन यहाँ से जाने नहीं देगा, ज़बरदस्ती करेगा, बेहतर है हाँ कह दो। तो बीरमदेव ने शादी के लिए हाँ कर दी और कहा कि अब हम जालोर जाएंगे और वापस लौट कर आएंगे शादी की तैयारियों के साथ में। और दोनों वापस जालोर आ गए। वापस जालोर आकर अलाउद्दीन को संदेशा पहुंचा दिया कि बीरमदेव किसी भी कीमत पर फिरोजा से शादी नहीं करेगा। संदेशा पाकर अलाउद्दीन बौखला गया। फिरोजा ने कहा कि मैं एक बार बात करके आती हूँ। कहा जाता है कि जब फिरोजा जालोर आई तो बीरमदेव उससे मिलने तक नहीं गए, उसका चेहरा तक नहीं देखा और न अपना चेहरा उसे दिखाया। इस संबंध में उसने फिरोजा से कोई बात नहीं की और फिरोजा को संदेशा भिजवा दिया कि मेरा तुमसे शादी करना ठीक वैसा होगा जैसे पश्चिम से सूरज का उगना होगा। जिस प्रकार पश्चिम से कभी सूरज नहीं उग सकता, मैं तुमसे कभी शादी नहीं कर सकता। फिरोजा की घोर बेइज्जती हो गई। वह तमतमाकर वापस दिल्ली चली गई। सेनापति को जालोर पर आक्रमण करने और बीरमदेव को जिंदा पकड़कर लाने के लिए कहा। साथ ही यह भी कहा कि अगर वह जिंदा ना मिले तो मुर्दा ही लेकर आना, लेकिन लाना जरूर। अलाउद्दीन ने जालोर पर 1311 में भयानक आक्रमण किया और उसके पहले 1308 में उसने सिवाना का किला जीत लिया था। ऐसा कहा जाता है कि जालोर की चाबी सिवाना का किला था। अगर जालोर को जीतना था तो सिवाना को जीतना जरूरी था। तो जालोर को जीतने के लिए अलाउद्दीन ने पहले सिवाना को जीत लिया था। तो 1311 में जालोर की लड़ाई में कानड़देव और बीरमदेव मारे जाते हैं। अब अलाउद्दीन ने जालोर जीतकर उसका नाम जलालाबाद कर दिया था। कहा जाता है कि उस भयानक लड़ाई में बीरमदेव बहुत ही वीरता के साथ में लड़े और ऐसे लड़े कि उनका शरीर टुकड़े टुकड़े हो गया था। कहा जाता है कि अलाउद्दीन के सैनिकों को सिर्फ बीरमदेव का सिर मिला था। फिरोजा के कहे अनुसार जब सैनिक बीरमदेव का सिर लेकर फिरोजा के पास पहुंचे तो फिरोजा ने सोचा कि जिंदा रहते तो कभी मन भर कर देख नहीं पाई, आज जिंदा नहीं है तो भी जी भर कर देख लूं, ये चेहरा अपनी आंखों में बसा लूं। फिरोजा ने जब बीरमदेव के मृत चेहरे को देखा तो वह बहुत टूट गई थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि कभी मेरे चाहने वाले का ऐसा मृत चेहरा मुझे देखना पड़ेगा। वह बीरमदेव से सच्चा प्रेम कर बैठी थी। वह चेहरे को देखकर बहुत रोई, पछताई और उस चेहरे को लेकर यमुना नदी में कूद गई, जल जौहर कर लिया, अपने आप को समाप्त कर लिया और बीरमदेव के साथ हमेशा के लिए एक हो गई। तो मित्रों, ये थी बीरमदेव और फिरोजा की कहानी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कृपया लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।